जय हिंद। इस वीडियो में लोग एक पेनी स्टॉक जिसका नाम sword edge commercial limited company, इसके ऊपर बात करेंगे। इसका शेयर प्राइस काफ़ी दिनों से नीचे की तरफ जा रहा है। ऐसे में जो लोग इसमें पहले से निवेश किए हुए थोड़ा घबराए हुए हैं। बहुत सारे लोगों को क्यूरी थी कि इसके ऊपर एक वीडियो लेकर आइए, तो मैंने सोचा चलिए इस कंपनी का इस वीडियो में फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं और एनालिसिस के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे कि कंपनी फ्यूचर में कितना सस्टेनेबल है, क्या हमें इसमें बना रहना ठीक रहेगा या इसमें से सही समय देखकर निकल जाना चाहिए। हर एक चीज़ पर बात होगी। यह भी बताऊंगा कि नए लोग इसमें एंट्री ले सकते हैं नहीं ले सकते, हर एक चीज़ के बारे में बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, ये जो कंपनी है sword edge commercial limited company है, एनबीएफसी कंपनी है, यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज है। इस तरह की जो कंपनियां होती हैं इनका काम होता है लोन वगैरह प्रोवाइड करना, और ये बेसिकली कॉर्पोरेट लोन प्रोवाइड करती हैं और जो लोन देती हैं उससे जो इंटरेस्ट मिलता है उसी से कंपनी मेन रेवेन्यू अपना जनरेट करती है। अब समझिए, इसका मार्केट कैप है सत्रह करोड़ छः लाख रुपए, बहुत छोटी कंपनी है। और शेयर प्राइस देखेंगे तो अस्सी पैसा शेयर प्राइस है, आज के दिन का शेयर प्राइस है। थोड़ा सा इसमें तेजी देखने को मिला है, लेकिन वो कोई खास तेजी इसको नहीं कहेंगे। समझिए, ये हाई लगा चुका है एक रुपया तेरह पैसा का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। और आप देखेंगे यह हाई बनाया था इसी साल जनवरी में, जनवरी दो हज़ार बाईस में। अब समझिए, पिछले साल एक नवंबर से इस कंपनी के शेयर प्राइस में तेजी आना शुरू हुआ। एक नवंबर दो हज़ार इक्कीस को इसका शेयर प्राइस था बाईस पैसा, और एक नवंबर से जनवरी बीस जनवरी के आसपास तक शेयर प्राइस सब ट्रेंड ग्राफ में रहा। लगभग अढ़ाई माह तक कंपनी का शेयर प्राइस ऊपर की तरफ उठता रहा, मतलब शेयर प्राइस बढ़ते रहा और बढ़कर देखिए बाईस पैसा से आ गया एक रुपया तेरह पैसा तक। मतलब कह सकते हैं कि इसने लगभग दो अढ़ाई माह में अपने पैसों को लगभग पाँच गुना किया और पाँच गुना रिटर्न देने के बाद अब कंपनी के शेयर प्राइस में डाउन ट्रेंड शुरू हुआ है। शेयर प्राइस नीचे जा रहा है, हालांकि कंटिन्यूअस डाउन नहीं जा रहा है, बीच बीच में आप ग्राफ में देखेंगे तो उतार चढ़ाव इसमें रहा है। मतलब यह आपको समय समय पर निकलने का भी मौका देता रहा है और नया जो लोग हैं उनको एंट्री करने का भी मौका देता रहा है। और इस तरह के ग्राफ इसमें आगे भी बनते रहेंगे, तो अगर आप फंसे हुए तो आपको चिंता की कोई बात नहीं है, आपको समय समय पर निकलने का यह मौका दे रहा है। अब यहाँ समझिए, अभी तो डाउन जा रहा है, तो जब डाउन जा रहा है तो देखेंगे एक सप्ताह में लगभग यह सत्रह परसेंट यह शेयर टूट चुका है। हालांकि एक माह का रिटर्न अभी भी साढ़े पाँच परसेंट के आसपास इसका पॉजिटिव में है। अब समझिए, इसका जो बुक वैल्यू एक रुपये चार पैसा है और अभी शेयर प्राइस देखिए अस्सी पैसा है, मतलब इसका जो शेयर प्राइस है अपने बुक वैल्यू से नीचे आ गया है। और जब शेयर प्राइस बुक वैल्यू से नीचे चला जाए तो उससे अच्छा नहीं माना जाता है। शेयर प्राइस को हमेशा बुक वैल्यू से ऊपर आना चाहिए और सामान्यतः जो अच्छी कंपनियां होती हैं उनका शेयर प्राइस बुक वैल्यू के नीचे नहीं आता है। तो ये एक चिंता की बात है। लेकिन अच्छी बात यह है कि इस कंपनी का आर ओ ई और आर ओ सी दोनों पॉजिटिव में है, अर्थात साल भर में यह कंपनी आपको थोड़ा बहुत कमा कर दे सकती है। लेकिन सवाल ये है कि क्या हमें साल भर तक इसमें बने रहना चाहिए, इसी मुद्दे पर इस वीडियो में तफसील से बताऊंगा मैं। फिलहाल देखते चलिए, इस कंपनी के पास रिजर्व है ग्यारह करोड़ तिहत्तर लाख का। रिजर्व देखिए धीरे धीरे कम होते जा रहा है और जो कंपनी के ऊपर कर्जा है अठारह करोड़ सतहत्तर लाख का, यानी कि कंपनी के पास जितना कैश पैसा नहीं है उससे अधिक इसके ऊपर कर्जा है और कर्जा बढ़ते जा रहा है, तो यह भी एक निगेटिव चीज़ है। अब समझिए, इसका जो फंडामेंटल मेन होता है रेवेन्यू, तो रेवेन्यू देखिए सैंतालीस लाख का क्वार्टर टू में इसको रेवेन्यू, सॉरी छियालीस लाख का रेवेन्यू हुआ था, लेकिन क्वार्टर थ्री में रेवेन्यू एकदम कम हो गया और उल्टा संतावन लाख का इस कंपनी को लॉस हो गया। मतलब ये एक थोड़ा सा यहाँ निगेटिव दिख रहा है, लेकिन इसके बावजूद कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है। प्रॉफिट देखिए क्वार्टर टू में नौ लाख का हुआ था, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर सेवेंटी सेवन लाख का हो गया।
मतलब रेवेन्यू में गिरावट के बावजूद कंपनी का प्रॉफिट ज़बरदस्त बढ़ा है। तो इस बात से की संभावना से यहाँ बिल्कुल इनकार नहीं किया जा सकता। यहाँ पर ऑपरेटर हावी थे, ऑपरेटर्स की बदौलत बैलेंस शीट में मैनिपुलेशन किया गया हो। स्वाभाविक है जब पेनी स्टॉक को इतना बड़ा लॉस हुआ है और तो प्रॉफिट कहाँ से हो जाएगा, और सिर्फ इसका बिजनेस एक ही है एनबीएफसी का, तो इसमें प्रॉफिट हो जाना इतना कम समय में इतना अधिक प्रॉफिट हो जाना रेवेन्यू में गिरावट के बावजूद, ये मतलब इस शक पैदा करता है कि इसमें ऑपरेटर्स हावी होंगे। अब समझिए अर्निंग पर शेयर में भी गिरावट हुआ है, पहले जीरो जीरो था और देखिए जीरो जीरो से निगेटिव में चला गया है। मतलब ओवरऑल फंडामेंटल की बात करें तो फंडामेंटल बहुत अच्छा नहीं है। फंडामेंटल की बदौलत इसमें साल भर तक बने रहने की सलाह कोई नहीं देगा। और आगे क्या करना है उसके बारे में बताता हूँ, समझेंगे। असेट्स जो होती है कंपनी जो खुद की संपत्ति होती है वो है सैंतीस करोड़ चौबीस लाख का, और असेट्स में भी देखेंगे तो साल दर साल गिरावट हो रहा है। इसके अलावा जो लायबिलिटीज होती है, मतलब जो दूसरों को लौटानी है, वो है चौदह करोड़ उनसठ लाख रुपया। हालांकि यह भी देखेंगे तो कम हो रहा है, मतलब लायबिलिटीज कम होना चाहिए और कर्जा भी धीरे धीरे कम होना चाहिए, लेकिन कर्जा बढ़ते जा रहा है। हालांकि लायबिलिटीज कम हो रहा है, यह थोड़ा बहुत सुकून देने वाला खबर है, लेकिन उतना भी सुकून देने वाला खबर नहीं कि इस न्यूज़ के बदौलत आप इसमें हैवी इन्वेस्टमेंट कर दें या बहुत समय तक इसमें बने रहें। ओवरऑल अगर बात करें इस कंपनी में करना क्या है, तो नए लोग इस कंपनी में एंट्री नहीं लीजिए। बहुत सारे पेनी स्टॉक हैं जो इसके फंडामेंटल जिसका स्ट्रॉन्ग है आप उसमें इन्वेस्टमेंट कर लीजिए। और जो लोग पहले से इस कंपनी के शेयर्स को खरीद के बैठे हुए हैं उनसे मेरा मशवरा है कि आप सही समय देखकर अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए और इसमें जितना जल्दी हो सके निकल जाइए। कंपनी फ्यूचर में कितना सस्टेन करेगी ये डिपेंड करता है कि फ्यूचर में इसका फंडामेंटल कितना जल्दी मजबूत हो जाता है। उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर मन में कोई सवाल हो तो हमसे comment में पूछिए। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद, शुक्रिया।